Hi everyone, good morning friends, मैं हूं गनर, आप देख रहे हैं AG Mahat How channel. Friends, अगर आपके पास ज़मीन है, पाँच एकड़ ज़मीन है, सात एकड़ ज़मीन है, आठ एकड़ या दस एकड़ ज़मीन है, इस टाइप का ज़मीन है और उस ज़मीन को आप अगर बेचना चाहते हैं, ठीक है, तो एक मुठ अगर आप बेचेंगे तो उतना ज़्यादा पैसा तो बन नहीं पाएगा। अगर आपका जो वो ज़मीन कहीं जो है बढ़िया कस्बा में है, बढ़िया मतलब छोटा सा शहर टाइप में जगह में है, ज़मीन है, ठीक है, और मान लीजिए कि वहाँ पर जो है कुछ ऐसे संस्था है, कहीं पे कुछ नगर पंचायत है या फिर जो है गवर्नमेंट का कुछ ऑफिस है, ठीक है, बहुत सारे गवर्नमेंट का ऑफिस होता है, कुछ भी ऑफिस हो वहाँ पे, चाहे स्कूल कॉलेज हो या फिर जो है कुछ जो, जो कुछ भी हो, मतलब जो है वहाँ पे रहने लायक अगर जगह है, ठीक है, लोग वहाँ से घर बनाकर रह सकते हैं, तो ऐसी टाइप का अगर आपको दिख रहा है तो वहाँ पे आप कॉलोनी आवास निर्माण कर सकते हैं। जी हाँ, ठीक है, एक कॉलोनी बना सकते हैं आप। अपने नाम, आपने एक ठो नाम बढ़िया से अच्छा सा नाम रखिएगा, अच्छा सा नाम रखने के बाद वहाँ पे आप कॉलोनी डेवलपमेंट कीजिएगा। वही पाँच एकड़ ज़मीन में कॉलोनी जब डेवलपमेंट करेंगे, कॉलोनी बनाएंगे, वहाँ पे क्या करना पड़ेगा, आपको बाउंड्री करना पड़ेगा, ठीक है। आपके ज़मीन का पाँच एकड़ ज़मीन का जब बाउंड्री करेंगे और उसके अंदर जो है कॉलोनी प्लॉटिंग काटेंगे, छोटा छोटा प्लॉट काटेंगे, जैसे एक हज़ार स्क्वायर फीट का, ठीक है, बारह सौ स्क्वायर फीट का, पंद्रह सौ स्क्वायर फीट का, दो हज़ार स्क्वायर फीट का, चौबीस सौ स्क्वायर फीट का, तीन हज़ार स्क्वायर फीट का, इस टाइप से स्क्वायर फीट में जो है आप उसको प्लॉटिंग काटेंगे। कोई भी आर्किटेक्ट वाले होते हैं उन लोग से जो है आपको नक्शा बनवाना है प्लॉटिंग काटने के लिए, है ना, वहाँ उनसे जो है नक्शा बनवा लीजिएगा और प्लॉटिंग उन लोग जो है काट के बनाकर जो है आपको दे देंगे। उसी आधार पे जो है आपको आगे चल के जो है बेचना रहता है, ठीक है। तो इसके लिए जैसे जैसे और यहाँ से जो है आपको काफ़ी बहुत बड़ा जो है इनकम मिलने वाला है। अगर आप लोग जो है ये उस ज़मीन को अगर एक करोड़ में बेचना चाह रहे हैं मोटा मोटी, ठीक है, तो आप जो है ये इसको में कॉलोनी अगर आप काट के अगर उसको बेचना चाहेंगे तो आपको वहाँ पे जो एक करोड़ की जगह सीधा जो है दस करोड़ बारह करोड़ रुपए की आपकी उससे भी जो है ज़्यादा आपको जो है प्रॉफिट मिल सकता है। मिनिमम बता रहा हूँ मैंने कहा दस करोड़ बारह करोड़ रुपए जो है आप वहीं से उसी ज़मीन से आप जो है निकाल सकते हैं। तो ये होता है जो है आ, सही थिंकिंग। अगर आपके पास कुछ थोड़ा बहुत पूंजी है तो आप उसको जो है आ, और एरिया सही है तो उस जगह पे आप जो है एकदम जो है आ, बिल्डर का काम कर लीजिए, ठीक है। तो वहाँ पे जो है कॉलोनी निर्माण कर दिए। बहुत सारे लोगों को जो है घर बनाने के लिए जो है ज़मीन की ज़रूरत होता है, तो उस कॉलोनी के अंदर लोग जो है वहाँ पे बनाएंगे, ठीक है। तो उस कॉलोनी में कई फैसिलिटी भी देना पड़ता है आपको, जो है कुछ गार्डन का फैसिलिटी होता है, नाली, सड़क, ये सारी चीज़ें बना के आपको कॉलोनी देना होता है और वो सारी चीज़ में आपको खर्चा, आपका खर्चा रहेगा, ठीक है, आपका खर्चा लगता है उसको। आप सारी चीज़ें जो है बना कर देते हैं। रोड और कॉलोनी के अंदर आने जाने के लिए जो है रोड बना कर देंगे, कंक्रीट रोड बना कर देंगे, ठीक है। तो इसके लिए जो है ये सारी चीज़ के लिए जो है आपको रेरा एक ठो रूल होता है कि रेरा का सर्टिफिकेट आपको लेना होता है, ठीक है। लेकिन रेरा सर्टिफिकेट लेने से पहले आपको जब कॉलोनी निर्माण करना है तो कॉलोनी निर्माण करने के लिए आपको लाइसेंस लेना होता है। ये मेन मुद्दा ये है कि एक तो आपको लाइसेंस बनाना होगा। आप सोच रहे होंगे कि हम जो है इसको कैसे जो है, जैसे मेरे पास अगर पाँच एकड़ ज़मीन है या सात एकड़ ज़मीन है तो इसमें अगर हम कॉलोनी अगर हम निर्माण करेंगे तो हमको जो है क्या करना पड़ेगा, तो कितना खर्चा करना पड़ेगा। तो इसके लिए ये है कि जो है आपको वहाँ पे क्या होता है कि आपके लिमिट के अनुसार आपके पास आपकी शक्ति कितना है, आप कितना खर्च वहाँ पे करना चाहते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड पड़ता है कॉलोनी बनाने में। लेकिन आपको जो है नॉर्मल लाइसेंस आपको बनवाना होता है। कॉलोनी निर्माण करने के लिए आपको नगर निगम या नगर पंचायत के माध्यम से आपको जो कॉलोनी के लिए लाइसेंस आपको बनवाना होगा कि हाँ हम जो है इस जगह पे जो है इस नाम पर जो है हमने यहाँ पे जो है कॉलोनी निर्माण करना चाहते हैं बोलकर। तो आपको एप्लीकेशन लिखना है तो एप्लीकेशन आप कैसे लिखेंगे और किसको एप्लीकेशन देंगे, तो एप्लीकेशन आपको देना है कि मैं आपको यहाँ पे लगा देता हूँ या यहाँ पे एप्लीकेशन इस तरीके से आपको एप्लीकेशन बनाना है, ठीक है। इस आधार पे आप जो है बना सकते हैं। मैं सिंपल बताऊँगा, ज़्यादा कोई तामझाम नहीं बताऊँगा, सिंपल तरीके से जो आप यहाँ पे एप्लीकेशन लिख सकते हैं और कॉलोनी निर्माण कर सकते हैं और आपके ज़मीन का ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा बेनिफिट उठा सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग बना सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप क्या लिखिए, सबसे पहले प्रति लिखा जाता है ना। प्रति लिखने के बाद मुख्य नगर पालिका अधिकारी, नगर पंचायत, जो भी जो भी होगा नगर पंचायत आपका एरिया का है ना, तो उसको आपको लिख देना है। मान लीजिए बिलासपुर है या फिर रायपुर है या फिर राजस्थान है, है ना, तो राजस्थान में कोटा है, जो भी आपको लिखना है होगा तो वहाँ पे आप लोग नगर पंचायत कोटा, नगर पंचायत जो है बिलासपुर, इस टाइप का आप लिख सकते हैं। और उसमें स्टेट जो है आपका राजस्थान या आपका छत्तीसगढ़, इस टाइप का लिख सकते हैं, ठीक है। क्या लिखेंगे, प्रति, उसके बाद मुख्य नगर पालिका अधिकारी, नगर पंचायत आपका जो होगा उसको लिखना है, जिला जो है वो लिखना है और आपका स्टेट क्या है वो लिखना है। इसके बाद दोस्तों विषय में आपको लिखे, इस विषय में लिखेंगे सब्जेक्ट में जो कॉलोनाइजर लाइसेंस प्रदान करने बाबत, जी हाँ, कॉलोनाइजर लाइसेंस प्रदान करने बाबत विषय में। इसके बाद जो है आप महोदय लिखते ही हैं, ठीक है, तो महोदय लिखेंगे। फिर उसके बाद निवेदन है कि आवेदक, निवेदन है कि आवेदक आपका नाम जो रहेगा, या है तो आप कोई संस्था है, कंपनी के नाम से आप रजिस्ट्री कराएं, ज़मीन है तो कंपनी के नाम से जो है उसको बना सकते हैं। तो निवेदन है कि आवेदक डैश और पिता, आपके पिताजी का नाम डाल सकते हैं, या तो फिर जो है आप जो है कोई संस्था लगाए हैं तो कोई भी कंपनी का नाम और डायरेक्टर जो है उनका नाम दे, दे सकते हैं। इसके बाद में जो है आपको निवासी होता है, ठीक है, तो वहाँ पे जो है आपका निवासी कौन है, तो प्रोपराइट प्रोपराइटर का जो है निवासी का स्थान वो, वो लिखेंगे आप, जो भी एड्रेस होगा उसको देना है, ठीक है। और जिला व तहसील में जो है वो सब डालना रहता है, ठीक है। ये इसके लिखने के बाद उसमें जो है के द्वारा नगर पंचायत, नगर पंचायत जो भी होगा आपका, नगर पंचायत कोटा हो तो नगर पंचायत कोटा में भूमि स्वामी हक की भूमि आ, खसरा नंबर ये, रकबा ये और टोटल कुल रकबा कुल एरिया इतना हेक्ट इतना एकड़ या इतना हेक्टेयर या इतना स्क्वायर फीट में जो है स्थित एवं धारित है, इतना लिखेंगे, जिसमें आवेदक आवासीय कॉलोनी रहने के लिए आवासीय कॉलोनी निर्माण करना चाहता है, ठीक है। बस इतना ही लिखना है। इतना लिखने के बाद अतः श्रीमान जी से सादर अनुरोध है कि कॉलोनाइजर लाइसेंस प्रदान करने की कृपा करें, ठीक है, ये लिखना है। इसके बाद राइट साइड में क्या लिखेंगे, सॉरी लेफ्ट साइड में क्या लिखेंगे, स्थान, जो भी आपका स्थान रहेगा, जो भी आपका एड्रेस का स्थान रहता है, जो एरिया का, जिस एरिया में आप करना चाहते हैं उसका, तो वो उसका स्थान यानी कि आप गांव का नाम या फिर नगर का नाम को डालना है। उसके बाद दिनांक डालेंगे। दिनांक डालने के बाद संलग्न में क्या लिखेंगे, संलग्न में आपको संलग्न लिखना होगा। संलग्न में आपको जो है जो आपका सेल डीड है, रजिस्ट्री कॉपी रहता है, आपकी ज़मीन का एरिया का जो रजिस्ट्री कॉपी है, सेल डीड है, उसका जो है छाया प्रति आपको देना होगा, ठीक है। उसका छाया प्रति दे दीजिएगा। साथ में अगर बी वन पी टू है तो बी वन पी टू और नक्शा वो सब लगा सकते लगाएंगे। साथ में दोस्तों वहाँ पर क्या होगा कि जो कॉलोनाइजर का लाइसेंस के लिए जो है आप कॉलोनाइजर के लाइसेंस लेना चाह रहे हैं तो आपको एक ठो जो है एफ डी देना पड़ता है, एफ डी, ठीक है, एफ मतलब टी डी आर बोलते हैं, ठीक है। तो टी डी आर एक ठो जो है आपको जो है देना होगा, एफ डी जो होता है, एफ डी आर है ना। तो आप इसको क्या कैसे किसको देंगे, आप नगर पंचायत निगम को जो है आपको देना होगा। जैसे कि मान लीजिए पाँच पाँच एकड़ ज़मीन है आपका, पाँच एकड़ ज़मीन में कॉलोनी निर्माण कर रहे हैं या सात एकड़ ज़मीन में कॉलोनी निर्माण कर रहे हैं, तो वहाँ पे आपको जो है लगभग लगभग जो करीब जो है एक लाख रुपए करीब का जो है टी डी आर वहाँ पे आपको जो है जम देना पड़ेगा। आप किसको देंगे, आप नगर पंचायत को आपको देना होगा। तो बैंक आप किस किसके थ्रू से देंगे, आप बैंक के थ्रू से देंगे, ठीक है। बैंक के थ्रू से देंगे तो बैंक में जैसे आपने देखा होगा कि बैंक में जो है आ, आपका डिमांड ड्राफ्ट बनता है, ठीक है, है ना, डिमांड ड्राफ्ट बनता है या पे ऑर्डर का वो बनता है, है ना, किसी के नाम से बना के देते हैं। सेम ऐसी जो आपको जो है नगर पंचायत के नाम से जो है आपको टी डी आर वहाँ पे आ, बनाकर आप वो बैंक वाला आपको देगा पेपर। तो वो को वो पेपर जो टी डी आर जो मिलेगा वो जो है जमा हो जाता है कहाँ, नगर निगम में जमा हो जाता है, ठीक है। उनके नाम पे जो है उन लोग जमा रहता है, हाँ, नगर निगम नगर निगम के नाम से आपको कटवाना होगा। तो वहाँ पे वो पैसा जो है वहाँ नगर निगम के पास से जमा रहता है, ठीक है। तो वो किस लिए कि जो है एक तो सिक्योरिटी, जैसे आपने देखा होगा कि बड़े-बड़े शहर में क्या होता है कि जब मकान कोई रेंट लेता है, जो किराए में जब रूम लेता है, मकान चैम्बर जो किराए में लेते हैं, तो वहाँ पे कुछ पगड़ी देना पड़ता है, ठीक है। जैसे कि पचास हज़ार, एक लाख रुपए जैसे जमा करना पड़ता है। तो ऐसे ही जो है इसको भी वही उसी ऐसे ही समझ लीजिए, ठीक है। तो उसी आधार पे जो है आपको ये जो है एफ डी आर आपको देना पड़ता है, ठीक है। तो ये आपको जमा रहता है पाँच साल तक, कम से कम मिनिमम पाँच साल तक रहता है। पाँच साल के बाद उसको जो है आप विड्रॉ ले सकते हैं, पाँच साल के बाद आपको वापस मिल जाता है। और वो जो, जो भी वापस मिलेगा उस समय जो है उसका रेट जो आपको बढ़ के मिलता है, यानी कि पाँच साल में आपका जो है उसका ब्याज समेत उसको बढ़ के जो है आपको पैसा आपका रिटर्न मिल जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से प्रोसेस है दोस्तों। और यहाँ पर क्या होता है कि लाइसेंस बनाने के लिए, जैसे आपने सबसे पहले तो लाइसेंस बना लिए, मैंने बता दिया कि आपको लाइसेंस कैसे लिखना है, कैसे आवेदन, किसको आवेदन देना है, वो चीज़ मैंने बता दिया, है ना। तो इसके बाद में जो है सो टाउन एंड कंट्री प्लानिंग से जो आपका कॉलोनी बना रहे हैं उसका नक्शा, माने कि प्लॉटिंग, कितना प्लॉटिंग, कितना प्लॉट आप काट रहे हैं, वो सारे प्लॉटिंग काट कर जो है जो आर्किटेक्ट लोग होते हैं उन लोग से आपको बनवाना है। तो आर्किटेक्ट लोग से जो बनवा कर जो है उसको और टाउन एंड कंट्री प्लानिंग, प्लानिंग से जो है उसको पास कराना होता है, ठीक है। नगर तथा ग्राम निवेश जिसे बोलते हैं, नगर तथा ग्राम निवेश से आपको जो है आ, पास कराना होता है। वो हिंदी वर्ड है और जो है town and country planning English word है, ठीक है। तो वहाँ से आपको पास कराना रहता है। इसके साथ में दोस्तों एक विकास, कॉलोनी विकास की अनुज्ञा लेना पड़ता है, ठीक है। कॉलोनी विकास की परमिशन, अनुज्ञा, तो वो सारी चीज़ें भी आपको अनुविभागीय अधिकारी से वहाँ से मिल जाता है, या फिर जो है आपको नगर पंचायत से जो है आपको लेना होता है, ठीक है। तो वो लेंगे। और जो है मेन मेन चीज़ बता रहा हूँ, ये सारी चीज़ें। उसके बाद जो है आपको और रेरा एक ठो रूल है, रेरा में जो है आप क्या कर सकते हैं, रेरा में रेरा का एक ठो आपको सर्टिफिकेट भी लेना पड़ता है। तो रेरा का आपको सर्टिफिकेट से काफ़ी बहुत सारा रूल है। मैं रेरा के बारे में ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ, अगर आप लोग नहीं देखे तो वो वीडियो भी आप लोग देख सकते हैं, जान सकते हैं कि रेरा क्या होता है, रेरा में किस तरीके से काम होता है, वो सारी चीज़ें भी वहाँ से जान सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आपको जो है लाइसेंस जो है बनवाना पड़ता है, जो परमिशन लेना पड़ता है, परमिशन लेकर जो है आप जो वहाँ पे कॉलोनी आप जो है वहाँ पे डेवलप कर सकते हैं, कॉलोनी बना सकते हैं। तो कॉलोनी जब बनाते हैं तो पाँच एकड़ ज़मीन है तो पाँच एकड़ ज़मीन को आपको बाउंड्री करना करके देना होगा, है ना। बाउंड्री, बाउंड्री बनाएंगे और उसके अंदर, उसके अंदर कॉलोनी के अंदर जो है छोटे छोटे प्लॉटिंग करके लोग जो है बसेंगे, लोग खरीदेंगे और वहाँ पे घर मकान बनाएंगे और पूरा एकदम कॉलोनी होगा, एक तो बस्ती बन जाएगा वहाँ पे। तो आप जब उसको जो है छोटा छोटा प्लॉट काट के बेचेंगे, एक हज़ार स्क्वायर फीट का, बारह सौ स्क्वायर फीट का, पंद्रह सौ स्क्वायर फीट का, दो हज़ार स्क्वायर फीट का या तीन हज़ार या चौबीस सौ स्क्वायर फीट का, इस टाइप का प्लॉट छोटा छोटा काट काट के जब बेचते हैं तो वहाँ पे जब प्लॉटिंग काटेंगे तो ज़रूर आपको वहाँ पे रोड भी देना होगा।
25 फीट का रोड देना होता है और मेन जो है आपको 40 फीट का भी रोड होता है, है ना। 25 फीट, 30 फीट या 40 फीट का इस तरीके से आपको जो है रोड आपको बना कर दे, कंक्रीट रोड आपको बना कर देना होगा। और नाली की रोड में जो है नाली की सुविधा भी बनाना होगा। उसमें जो है जो उन लोग वहाँ पे बसेंगे उन लोग के सुविधा के लिए उनके बच्चे चलो रहेंगे तो बच्चे चलो के खेलने के लिए जो है वहाँ पे कुछ एक तो कुछ गार्डन भी आपको बना कर देना होगा। कुछ कुछ हिस्से में आपको गार्डन बनाना है, ठीक है। कुछ और पानी बिजली का पूरा सुविधा, ट्रांसफार्मर भी आप ही को लगवाना होगा, है ना। ये सारी पानी बिजली की पूरी सुविधा आपको बनाकर ये सारी चीज़ें आपको कॉलोनी निर्माण के लिए जो है ये सारी चीज़ें खर्चा होता है। तो ये जितने जो भी खर्चा होगा तो आपको जो है वहन करना है, तो ठीक है। तो ये इतना अगर आपने आपके पास पूंजी है, इतना आपने कर लिया तो आप जो है जो ज़मीन आपका एक करोड़ रुपए का ज़मीन है तो उस ज़मीन को आप जो है सीधा जो है बारह करोड़ पंद्रह करोड़ रुपए तक जो है वहाँ से आप जो पैसा बना सकते हैं, ठीक है। यानी कि छोटा छोटा प्लॉट को जो है स्क्वायर फीट में जो है उसको प्लॉट को बेच कर आप जो है काफ़ी ज़्यादा से ज़्यादा आप मुनाफा ले सकते हैं। तो ये एक जो है बढ़िया एक बिजनेस है, रियल एस्टेट का एक तो जो है बिल्डर का बिजनेस है। तो बहुत शानदार तरीके से बहुत बढ़िया जो है अर्निंग भी बना सकते हैं। और ये आप कॉलोनी बनाने के लिए जो कैसे जो है एप्लीकेशन लिखना पड़ता है उसके बारे में आप लोग को बता दिया। तो कल एप्लीकेशन के साथ साथ में कुछ और भी मैंने आपको कुछ जानकारी दिया। तो ये सारी जानकारी आप लोग को कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोग को और भी अगर कुछ अगर कुछ पूछना होगा, कोई कोई भी चीज़ की जानकारी लेना है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे तो आप मैं उस उसके लिए भी मैं आपको ज़रूर जो है कुछ और भी आपके क्वेश्चन के हिसाब से फिर और भी वीडियो बनाकर आपको दे सकता हूँ। दोस्तों चैनल में अगर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर रख रहे हैं ताकि आने वाले टाइम में आप लोग को और भी बहुत सारा वीडियो मिलने वाला है। दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।